Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Fashion Designer. दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, आपको आज की video में सीखने को मिलेगा ये स्टाइलिश गाउन। दोस्तों, बहुत आसान तरीके से गाउन बन जाता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ कि ये जो video मैंने बनाई है गाउन की थोड़ी लंबी बन गई है, इसलिए इसे मैंने दो भागों में बनाया है। आज की video में केवल मैं आपको इसकी cutting सिखाऊंगा और दोस्तों दूसरी जो video होगी उस video में मैं आपको बताऊंगा इसकी सिलाई कैसे की जाती है। दोनों ही video तैयार हैं, आज आपको cutting सीखने को मिलेगी और नेक्स्ट video जो हम अपलोड करेंगे उसमें हम इसको आपको बताएंगे कैसे इसकी सिलाई की जाती है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये जो कपड़ा है, दो कपड़े हैं मेरे पास। ऊपर वाला जो कपड़ा दोस्तों ये कॉटन का है, जो उसके अंदर हम अस्तर का यूज़ करेंगे, और नीचे वाला जो कपड़ा दोस्तों इसे बोलते हैं जॉर्जेट। दोस्तों कितना कितना कपड़ा मैंने लिया इस गाउन को बनाने के लिए। ये जो ऊपर वाला कपड़ा है जो कॉटन का है दोस्तों, ये टोटल तीन मीटर कपड़ा है। और अगर बात की जाए इसके अर्ज की तो इस प्रकार से आप देख सकते हो टोटल इसका जो अर्ज है वो है चौंतीस इंच। और नीचे वाला जो कपड़ा है दोस्तों जॉर्जेट का, जो इसका मेन फैब्रिक है, वो लिया है मैंने साढ़े तीन मीटर। और इसके अगर अर्ज की बात की जाए तो इसका जो अर्ज है दोस्तों इस प्रकार से टोटल इसका जो अर्ज है वो है चौवालीस इंच। अब दोस्तों जब भी आपने cutting करनी है इस प्रकार के लॉन्ग गाउन की, तो सबसे पहले जिस चीज़ की cutting की जाती है दोस्तों वो होता है इसका चोली वाला पार्ट। तो चोली वाले पार्ट की जो cutting करनी है दोस्तों वो करनी है हमने इसके अस्तर पर। ये देखिए, ये जो अस्तर का कपड़ा है इस पर आप सबसे पहले हम चोली वाले पार्ट की cutting करेंगे। तो आपको cutting कैसे करनी है, सबसे पहले कपड़े को कैसे बिछाना है, ये देखिए आप देख सकते हो दोस्तों ये जो कपड़ा है, ये जो किनारी वाले हिस्से आप देख सकते हो, किनारी वाले हिस्से से आपको इस प्रकार से कपड़े को उठाना है, ये देखिए, और इसे आपको इस प्रकार से करना है डबल, इस प्रकार से इसको डबल कर लिया। डबल करने के बाद दोस्तों अब इस जगह से सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें एक निशान लगाना है स्केल से, सीधा एक निशान लगाना होता है इस प्रकार से। इसका मतलब दोस्तों ये होता है कहीं से अगर कपड़ा छोटा बड़ा है तो उसे हम काट के बिल्कुल बराबर कर सकते हैं। और ये देखिए इस प्रकार से इसकी cutting कर देता हूँ बिल्कुल। इसके बाद दोस्तों एक निशान आपको लगाना है यहाँ पर आधा इंच का, क्योंकि दोस्तों ये चोली का जो पार्ट है, जब इसका जो फ्रॉक वाला पार्ट है जिसमें हम प्लेट्स डालेंगे उसके साथ अटैच होगा तो आधा इंच मार्जिन चाहिए। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, ये जो मैंने निशान रखा है ये वाला, इस निशान से आपको लंबाई का निशान लगाना है। लंबाई का निशान है दोस्तों चोली का, वो कितना है, वो है चौदह। तो चौदह की जगह आपको कितना लेना है, आपको लेना है साढ़े चौदह। ये देखिए इस प्रकार से ये साढ़े चौदह पे मैंने एक निशान लगा दिया, क्योंकि आधा इंच ऊपर मार्जिन में चला जाएगा। तो दोस्तों ये है जो मैं cutting कर रहा हूँ, सबसे पहले वो मैं करूँगा इसके चोली वाले पार्ट की, और ये जो बाकी का जो कपड़ा है इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स अब आपको करना क्या है, ये देखिए अब इसमें जो मार्किंग होगी किस हिसाब से होगी, ये देखें दोस्तों। सबसे पहले जरूरत पड़ती है वो पड़ती है तीरे की, क्योंकि हम यहाँ से स्टार्टिंग करते हैं। तो तीरा कितना था, तीरा था चौदह इंच यानी कि फोर्टीन। तो फोर्टीन का आधा कितना होता है, फोर्टीन का आधा होता है दोस्तों सात। तो सात इंच पे आपको एक निशान लगाना है, देखिए। इसके बाद क्या करना होता है दोस्तों, इसके बाद बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला ये होता है कि जो भी आप तीरा रखते हो, तीरे का आपको आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है। जैसे कि यहाँ से तीरा कितना है सात, तो यहाँ से आपको आधा इंच बढ़ाकर लेना है, ये देखिए साढ़े सात। तो साढ़े सात इंच पे आपको इस प्रकार से निशान लगाना होता है।
इसके बाद दोस्तों एक निशान आपको लगाना है यहाँ से ढाई इंच नीचे, वो लगाया जाता है निशान लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट के लिए। ये देखिए, क्योंकि दोस्तों जो हमने लोअर ब्रेस्ट का नाप लिया था तो उस वो लिया था बिल्कुल जस्ट हमने आर्म होल के साथ साथ, तो लोअर ब्रेस्ट का जो दोस्तों जो नाप है वो है टोटल सैंतीस। वैसे तो जो फिक्स मेजरमेंट है वो तो पैंतीस था, लेकिन हमने लिया था सैंतीस, उसमें ही हमने दो इंच लूज ले लिया था। तो अब आपको करना क्या है, आपको सैंतीस का करना है एक चौथाई। तो दोस्तों सैंतीस यानी थर्टी सेवन का एक चौथाई जो बनता है वो बनता है सवा नौ। तो ये देखिए सवा नौ इंच पे आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है। इसके बाद दोस्तों अब आपको जो दूसरा निशान लगाना है वो लगाना है अपर ब्रेस्ट का। अपर ब्रेस्ट है इसकी अड़तीस, तो अड़तीस का एक चौथाई कितना होता है, वो होता है साढ़े नौ। तो ये देखिए साढ़े नौ पे आपको निशान लगाना है इस प्रकार से। और इसी प्रकार से दोस्तों कमर पे आते हैं तो कमर है तैंतीस, तो तैंतीस का एक चौथाई कितना होता है, वो होता है सवा आठ। ये सवा आठ पे आपको निशान लगाना है। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाए हैं, इन निशानों को आपस में आपको इस प्रकार से मिलाना है। देखिए ये निशान आपने इस प्रकार से मिला लेने हैं। तो दोस्तों ये जो निशान इस प्रकार से मिलेंगे। अब बात करते हैं कि यहाँ से जो आपको गोलाई देनी है किस हिसाब से देनी है। तो दोस्तों सिंपल सा एक फार्मूला ये होता है कि जब हम किसी भी कॉलर वाले सूट की कटिंग करते हैं, देखिए यहाँ से सात इंच है, तो आपको बिल्कुल सीधा इस प्रकार से सात इंच पे एक लाइन नहीं खींचनी। लेकिन दोस्तों बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार क्या करना होता है, जैसे आप कॉलर वाला सूट बना रहे हैं तो यहाँ से सात है तो आपको एक इंच कम लेना होता है। एक इंच कम कितना होगा, वो होगा छः। तो आपको छः इंच पे यहाँ पर निशान लगाना है इस प्रकार से। देखिए इधर से सात है तो इधर से आपको छः इंच पे निशान लगाना है इस प्रकार से, और इस निशान को दोस्तों इस प्रकार से इसमें मिलाना होता है। ये देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक लाइन खींचनी है एरो की इस प्रकार से, और यहाँ से आपको जो गोलाई देनी है यहाँ से डेढ़ इंच का डिस्टेंस रखते हुए इस प्रकार से आपको यहाँ पर घुमाव देना है इस प्रकार से देखें, और इस घुमाव को दोस्तों इस निशान में जाकर आपको इस प्रकार से मिलाना है। और तो दोस्तों ये जो निशान है इस निशान पे तो आ जाएगी हमारी सिलाई, और इसके अलावा आप एक्स्ट्रा एक इंच, डेढ़ इंच, दो इंच जितना भी कपड़ा रखना चाहो रख सकते हो मार्जिन के लिए। तो दोस्तों इस निशान पे सिलाई आ जाएगी। अब दोस्तों कटिंग कैसे करनी है, कटिंग करते समय आपको जिस चीज़ का विशेष तौर पर ध्यान रखना है, ये जो निशान हमने लगाया इस निशान से आपको कटिंग नहीं करनी, इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ आधा इंच एक्स्ट्रा रख के कटिंग करनी है इस प्रकार से। और ये आधा इंच एक्स्ट्रा क्यों रखा है दोस्तों, इसके पीछे भी कारण है, वो मैं आपको बताऊंगा। अब कटिंग करते समय आपको एक चीज़ का ध्यान और रखना है, यहाँ से ये देखिए इस प्रकार से आपको ये देखिए ये जो निशान दिख रहा है ना आपको, यहाँ से लगभग जो डाउन ले जाता है तीर है, वो तीर हमने यहाँ से डाउन करना होता है। दोस्तों ये एक फार्मूला होता है, इससे क्या है कि जो बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार हम जो डाउन नहीं करेंगे तो इस जगह से जो शोल्डर वाली सिलाई उठी उठी रहेगी। तो यहाँ से जब भी आपने कटिंग करनी है तो आधा इंच इधर से डाउन करना है। और साथ ही साथ दोस्तों इसकी जब मैं पूरे की कटिंग कर लूँगा तो मैं आपको ये भी बताऊँगा कि यहाँ से मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा क्यों लिया है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए फ्रंट और बैक की जो चोली है मैंने एक साथ काट ली है। अब मैं आपका एक डाउट है उसको मैं क्लियर कर देता हूँ कि दोस्तों ये जो मैंने यहाँ से एक्स्ट्रा आधा इंच क्यों लिया है, एक्स के पीछे दोस्तों जो कारण होता है वो कारण ये होता है कि ये देखिए बिल्कुल बराबर है, लेकिन फ्रेंड्स जब भी हम सूट की कटिंग करते हैं तो हमें पीछे वाला पार्ट बड़ा रखना होता है और आगे का पार्ट हमें आधा इंच छोटा रखना होता है। इससे क्या होता है कि दोस्तों आपका जो गला होता है पीछे की तरफ नहीं भागता। अब ये देखिए ये जो मैंने निशान लगाया था, अब इस निशान पे ही दोबारा मैं कटिंग करूंगा। ये देखिए यहाँ से मैं आधा आधा इंच दोबारा काटूंगा। ये देखें ये जो मैंने आधा इंच काटा है दोस्तों, अब ये देखिए ये फ्रंट वाला पार्ट है, ये आधा इंच कम हो गया और पीछे वाला जो उसका पार्ट है ऑटोमेटिकली अपना आप ये पीछे से आप देख सकते हो बड़ा हो चुका है। इसलिए दोस्तों जब कटिंग करो, अगर आप एक साथ कटिंग करते हो फ्रंट और बैक की, तो इसी तरह से कटिंग आप कर सकते हो और बाद में पीछे वाले पार्ट को काटने की जरूरत नहीं है, अपने आप वो बड़ा हो गया, आगे वाले पार्ट को आप छोटा इस प्रकार से कर सकते हो। अब इसके बाद दोस्तों करना क्या है आपको, ये देखिए फ्रंट और बैक एक साथ का, अ, कटिंग करने के बाद अब आपको ये देखिए आपको इस जगह से जो फ्रंट वाला पार्ट है उसमें हल्की हल्की सी गुलाई देनी होती है। ये देखें इस प्रकार से, ये जो डिस्टेंस है दोस्तों हमने डेढ़ इंच लिया था, अब आपको डेढ़ इंच का बिल्कुल इधर से हाफ करते हुए इसकी आपको कर लेनी है गोलाई। ये देखें ये इसका फ्रंट वाला पार्ट हमने काट लिया है। और क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो हमने डिज़ाइनिंग करनी है, आगे बटन वगैरह भी लगाने हैं, तो उसके लिए दोस्तों क्या करना है, अब आपको बिल्कुल बीचों बीच ये जो फ्रंट वाला पार्ट है यहाँ से इसको अलग कर लेना है। ये देखें ये फ्रंट वाले पार्ट को मैंने यहाँ से अलग कर लिया है और पीछे वाले पार्ट को हमने अलग नहीं करा है। तो दोस्तों ये तो है इसकी चोली जो हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब दोस्तों चोली के जो नीचे वाला पार्ट है उसकी कटिंग आपको कैसे करनी है, ये देखिए ये जो बचा हुआ कपड़ा है इस बचे हुए कपड़े को आपने इस प्रकार से रखना है। देखें कपड़ा एज इट इज़ है, ये आपको मैं दिखाता हूँ किस प्रकार से। ये कपड़ा है डबल, आप देख सकते हो। अब डबल कपड़े को आपने इसी प्रकार से पकड़ना है, ये देखें, और बिल्कुल जस्ट इसके सामने रखना है आपको। ये देखें ये जो चोली है, चोली के बिल्कुल सामने इस प्रकार से रखना है। और ये देखिए ये जो सिलाई आपको इस जगह दिख रही होगी, इसी जगह आपको रखते हुए, और ये देखिए ये तो इसकी सिलाई फिटिंग वाली यहाँ पर है और दूसरा जो निशान है मैंने ये लगाया। अब इस निशान के अनुसार आपको कटिंग करनी है। कटिंग कैसे करनी है और कितनी करनी है, इसके लिए दोस्तों पहले हल्की सी आपको मार्किंग करनी होगी। चोली को मैं यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि चोली की अब ज़रूरत हमें नहीं है। कपड़े को दोबारा इस प्रकार सेट कर लेते हैं क्योंकि दोस्तों जो चोली है वो है हमारी तैयार कितनी, चौदह इंच। तो ये देखिए चौदह इंच यहाँ से ऊपर से मैं निकाल देता हूँ, आधा इंच का मार्जिन रखते हुए, ये देखिए ठीक है। और लंबाई है हमारे जो गाउन हम बना रहे हैं उसकी कितनी है, चौवन इंच तैयार है। लेकिन दोस्तों जो अस्तर होता है हमेशा थोड़ा, क्योंकि मैं अस्तर की कटिंग कर रहा हूँ, अस्तर दो इंच डेढ़ इंच कम ही कटता है, तो चौवन की जगह आपको यहाँ पर लेना है डेढ़ इंच अस्तर कम, हम साढ़े बावन पे कटिंग करेंगे। ये देखिए रही बात अब इस निशान की, ये जो निशान है दोस्तों ये देखिए इस निशान को आपने इस प्रकार से पकड़ना है और नीचे से जितना भी इसका घेरा बन रहा है बनने दे, इस प्रकार से इंची टेप को रखें और इसके साथ साथ आपको हल्के हल्के डॉट्स लगाने हैं, ये देखें। और ये जो डॉट्स मैं लगा रहा हूँ दोस्तों, इन डॉट्स के ऊपर ही आपको करनी है कटिंग।
फ्रेंड्स ये देखिए, ये होगा इसका अस्तर वाला पार्ट और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी ये जो है चोली। तो दोस्तों चोली और अस्तर की कटिंग मैंने कर ली है। अब इसके अकॉर्डिंग हमने कटिंग करनी है इसके मेन फैब्रिक की। तो मेन फैब्रिक के ऊपर कटिंग करना बिल्कुल आसान है। उसके लिए आपको करना क्या है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेन फैब्रिक को इस प्रकार से मैंने डबल बिछाया। डबल बिछाने के बाद आप देख सकते हो ये जो ओपन वाला पार्ट है इसका फ्रंट वाला हिस्सा है और इधर से भी ओपन है, आप देख सकते हो। तो इसको आपने ऐसे कैसे इसके ऊपर रख लेना है और फ्रंट वाले पार्ट को ऐसे कैसे कट कर लेना है। इधर से आप देखते हो ये इसका बंद वाला भाग है, आप देखें इधर से बंद है और ये पीछे से इधर से भी ये बंद वाला हिस्सा है। ऐसे कैसे रख के आपको कटिंग इसकी कर लेनी है, जो कि बहुत आसान है। इसकी कटिंग करने के बाद दोस्तों फिर हम इसका जो नीचे वाला पार्ट है, यानी कि जो अस्तर वाला पार्ट है जिसमें प्लेट लगानी, उसकी कटिंग कैसे करनी है वो मैं आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स ये दोनों पार्ट कटिंग मैंने कर लिए हैं। कटिंग करने के बाद इसमें एक छोटा सा काम और रह गया है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए आपको जो ये फ्रंट वाला पार्ट है ना, जिसमें हमने आगे ओपन रखा है, यहाँ पर आपको कॉलर वाले पार्ट की कटिंग करने के लिए क्या करना है, ये देखिए यहाँ से आपको एक निशान लगाना है तीन इंच पे, ठीक है। ये देखिए तीन इंच पे, और इसी प्रकार से तीन इंच इसकी गहराई लेनी है, यानी तीन इंच लंबाई और तीन इंच चौड़ाई लेनी है और इस प्रकार से बिल्कुल राउंड में आपको यहाँ से करनी है कटिंग। तो ये हो गया इसका फ्रंट वाला पार्ट, ठीक है। और इसी प्रकार से आपको जो बैक वाला पार्ट है, ये देखिए बैक वाले पार्ट में आपको हल्का सा इधर से डाउन करना है, तीन इंच टोटल आपको लेनी है इसकी चौड़ाई और पीछे से डाउन करना है आपको यहाँ से एक इंच इस प्रकार से, और यहाँ से आपको हल्की सी गोलाई देनी है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस काम का आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। बाकी जब हम इसको इस तरह से अटैच करेंगे तो इस पार्ट की कटिंग हम बाद में कर लेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से चोली की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं उठाता हूँ इसका पीछे वाला पार्ट। तो उसके लिए दोस्तों कैसे अस्तर को जमाना है, ये देखिए। सबसे पहले आपको उसको बिल्कुल सीधा रखना है, या फिर चाहें तो दोस्तों आप पहले इसकी स्लीव्स की कटिंग भी कर सकते हो, उस अस्तर वाले पार्ट की कटिंग बाद में कर लेंगे। तो पहले इसकी हम स्लीव्स काट लेते हैं। ये देखिए कपड़ा ये डबल है, डबल को आपने इस प्रकार से करना है फोर फोल्ड। ये देखिए फोर फोल्ड कर लेते हैं इसको, और फोर फोल्ड करने के बाद सबसे पहले आपको जो काम करना है, सबसे पहले दोस्तों ये देखिए इस कपड़े को बिल्कुल बराबर करेंगे, कहीं से छोटा बड़ा हो तो बिल्कुल बराबर कर लें। फ्रेंड्स सबसे पहले जो निशान लगाना होता है वो लगाना होता है लंबाई का। तो लंबाई कितनी है, लंबाई है स्लीव्स की बाईस इंच तैयार, आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा तो बाईस इंच इधर से ले लिया, ठीक है। ये देखिए, और आगे से फोल्ड करने के लिए आप एक इंच डेढ़ इंच जितना चाहो एक्स्ट्रा कपड़ा रख सकते हो। बाजू की आगे से जो गोलाई है दोस्तों वो है आठ इंच, तो आठ का आधा कितना होता है चार, चार इंच पे निशान लगाएं। एक निशान आपको इधर लगाना होता है तीन इंच पे। ये देखिए ये तीन इंच का जो निशान लगाया जाता है दोस्तों, इसके पीछे जो कारण होता है वो होती है इसकी गोलाई। ये देखिए इस जगह से हमको गोलाई देनी होती है और इस गोलाई को दोस्तों तीन इंच वाले निशान पर जाके मिलाना होता है। अब कितना मिलाना है, कैसे मिलाना है, इसके लिए जो सिंपल फार्मूला दोस्तों वो ये होता है कि हमें जो हम मेज़रमेंट जब हमने लिया था तो उसके पीछे दोस्तों जो हमने सीने का जब नाप लिया था, सीने में भी दोस्तों जब हम नाप लेते हैं वो होता है इसमें अपर ब्रस्ट।
अपर ब्रेस्ट का जो दोस्तों फिक्स मेजरमेंट था वो था 36 यानी कि 36 इंच। तो आपको करना क्या है, 36 का आपको करना है एक चौथाई। लूजिंग देकर इसमें कुछ भी cutting नहीं करनी। लोअर बेस्ट का जब हमने नाप लिया था वो थी 35, अपर बेस्ट थी 36। तो 36 का आपको करना है एक चौथाई, वो होता है 9। इस प्रकार से क्रॉस में रखें 9 और इसमें आधा इंच आपको कम करना है, कितना हो गया साढ़े आठ। तो साढ़े आठ पे इसका जो आर्म होल है बिल्कुल फिक्स आएगा। रही बात दोस्तों बाई चेप्स के नाप की, बाई चेप्स का जो नाप था वो था तेरह इंच। तो तेरह इंच का जो बाई चेप्स का मेजरमेंट निकालने का जो तरीका है, इधर से आपको सात इंच पे एक निशान लगाना है, ये देखिए। और यहाँ पर बाई चेस्ट का जो नाप आपको लगाना है इस प्रकार से साढ़े छः, यानी कि तेरह का आधा कितना होता है साढ़े छः। अब इन सभी निशानों को आपस में आपको मिलाना है, जो कि बहुत आसान है। आप इस प्रकार से इंची टेप की मदद से भी निशानों को मिला सकते हो। देखिए इंची टेप को ऐसे रखें और हल्के हल्के डॉट्स लगाते हुए इन निशानों को इस प्रकार से मिला दें। तो दोस्तों अब ये जो मैंने निशान लगाए इनको थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं, यानी कि इस निशान पे तो आ जाएगी सिलाई और इसके अलावा एक्स्ट्रा मार्जिन आप एक इंच, डेढ़ इंच, दो इंच इतना चाहो रख सकते हो। अब दोस्तों इस, इसकी कर रहा हूँ मैं cutting. फ्रेंड्स ये देखिए स्लीव्स की cutting लगभग हो चुकी है। अब इसमें सिर्फ वो हल्का सा एक काम रह गया है, वो रह गया है इसका जो फ्रंट वाला पार्ट है। फ्रंट वाले पार्ट में आपको हल्की सी गुलाई देनी होती है, जैसे आप चोली के फ्रंट वाले पार्ट में आपने गुलाई दी थी उसी प्रकार से ये देखिए बिल्कुल यहाँ से कट्स वाली जगह से आपको हल्का सा घुमाव देना है, आधा इंच का करीब। ये देखिए तो फ्रेंड्स स्लीव्स की भी cutting हमारी हो चुकी है। स्लीव्स के अंदर हमने अस्तर का यूज़ नहीं करना। तो दोस्तों चोली और स्लीव्स की cutting करने के बाद अब आते हैं इसका जो फाइनल जो उसका पार्ट है वो है इसका जो घेर, घेर वाला पार्ट आपको कैसे बनाना है ये देखिए। इस कपड़े को आपने इस प्रकार से डबल कर लेना है। डबल कर लिया क्योंकि दोस्तों इसका जो अर्ज है वो है चौवालीस इंच और जो हमने अस्तर लिया था उसका जो अर्ज था वो था कम। लेकिन दोस्तों किस हिसाब से आपको सेट करना है, पहले कपड़े को बिल्कुल इस प्रकार से रखने के बाद इसको मैं अच्छी तरह से यूँ बिछा लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँ कैसे cutting करनी है। फ्रेंड्स कपड़े को इस प्रकार से चार तय आप देख सकते हो, एक दो तीन और चार, इस प्रकार से तय करने के बाद और चार तय ही आप इसके देख सकते हो, एक दो तीन और चार, इस प्रकार से इसको रखना है। रखने के बाद दोस्तों जो इसका अस्तर वाला पार्ट था आपने देखा होगा जब मैंने इसकी cutting करी तो यहाँ से इसको मैंने सीधा इस प्रकार से जाके फुल घेर पे मिला दिया था। लेकिन जब आपने इसका जो मेन फैब्रिक है इसकी cutting करनी है तो देखिए क्या करना है, बिल्कुल सीधा इसको रखना है ऐसे, बिल्कुल सीधा, ठीक है। और जो लंबाई वाला हिस्सा है दोस्तों यहाँ से देखिए चौदह इंच निकालते हुए, क्योंकि चौदह इंच की इसकी चोली है, आपको लंबाई नापनी कितनी है, लंबाई कितनी है फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर लंबाई यहाँ पर आ रही है, ठीक है। और इसके अलावा नीचे फोल्ड करने के लिए आप एक इंच एक्स्ट्रा रख लें। तो दोस्तों इस प्रकार से बिल्कुल सिंपल तरीके से इसकी cutting करनी है। देखें यहाँ से cutting कर दी।
और यहाँ से कटिंग कर दी। तो दोस्तों इस प्रकार से पूरा का पूरा जो गाउन है उसकी मैंने कटिंग कर ली है। और कटिंग करते समय दोस्तों हालांकि मैंने काफ़ी इसके अंदर आपको एक एक चीज़ Bariki से explain करने की कोशिश की है, फिर भी अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं आपका कोशिश करूंगा आपके हर सवाल का जवाब देने की। आप मुझे कॉल भी कर सकते हो। और दोस्तों बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, जब मैं आपको इसकी स्टिचिंग के बारे में बताऊंगा, इसकी स्टिचिंग कैसे की जाती है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।